दोस्तो अशोक ली लैंड एक ऐसी कमपनी है जिनके द्वारा बनाये गए वेकल से हम सभी ने सफर किया होगा क्योंकि आज भारतिय सड़कों पर चलने वाली हर पांच में से चार बसे अशोक ली लैंड की ही होती है यहां तक कि हमारी भारतिय सेना द्वारा भी चले जाने वाली मजबूत और भरोसे मंद ट्रक को यही कमपनी बनाती है और यही वज़ा है कि अशोक ली लैंड को आज भारत की वन आप दा बेस्ट विएकल मैनेफेक्चरर्स में शुमार किया जाता है अब कार्स मैनेफेक्चरिंग के बिजनस शुरुआत करने वाली यह कमपनी दुनिया की सबसे बड़ी कॉमर्शियल वहां निर्माता और बस निर्माता कमपनी आखिर किस तरह से बनी और भारत के विकास में इस कमपनी के योगदान को इतना ज्यादा महत्वपून क्यों माना जाता है यही सब हम आज की हमारे इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं दुस्तों अशोक लिलैंड आज भले ही दुनिया की सबसे बड़ी बस निर्माता और ट्रक निर्माता कमपनीयों में से एक मानी जाती है लेकिन इसकी शुरुबात भी भारत की दूसरी बड़ी कमपनीयों की तरह ही एक बेहत छोटे अस्तर से हुई थी दरसल अशोक लिलैंड कमपनी के स्थापना सन 1948 में पंजाब के रहने वाले रगुनंदन सरन नाम के एक फ्रिडम फाइटर के द्वारा की गई थी और उस समय उन्होंने अपने एक लोते बेटे अशोक के नाम पर अपनी इस कमपनी का नाम भी अशोक मोटर्स रखा था अब रगुनंदन सरन जी की अगर बात करें तो अपनी इस कमपनी को स्थापित करने से पहले यानि कि देश के आजाद होने से पहले वे रावल पिंडी शहर में अपने पिता की एक गाड़ियों के वर्क्शॉप चलाया करते थे उनके पिता उस समय के जाने माने एक रईस आदमी थे जिनकी शोहरत के चलते लोग रगुनंदन सरन जी को भी पहचानते और इज़द देते थे लेकिन दोस्तों रगुनंदन जी को यही चीज बिल्कुल भी पसंद नहीं थी क्योंकि वो खुद अपने दम पर कुछ अलग करके अपनी एक अलग पहचान बनाना चाहते थे और इसी इरादे से ही उन्होंने अशोक मोटर्स के रूप में अपनी खुद की ऑटोमोटिव कमपनी शुरू की थी जो कि शुरुवात में इंगलैंड से गाड़ियों के पार्ट को इंपोर्ट करके भारत में ऑस्टिन कमपनी की कार्ज को एसेमबल और मैनुफेक्चर करने का काम करती थी इस कमपनी का पहला हेड़क्वाटर और मैनुफेक्चरिंग प्लांट चेन्ने में बनाया गया था जहांपर 1949 में पहली बार इस मैनुफेक्चरिंग प्लांट के अंदर आस्टिन कमपनी की A40 कार का स्वदेशी तकनीक से निर्मार किया गया था अब यू तो उस समय इस कमपनी का यह कार मैनुफेक्चरिंग का बिजनस ठीक ठाक चल रहा था लेकिन रगुननदन जी को यह बात समझने में ज़्यादा समय नहीं लगा कि उस समय के नए आजाद हुए भारत के विकास के लिए पैसेंजर कार्स से कहीं ज़्यादा जरुर अब यह बात चीत करने शुरू कर दी ताकि इस कमपनी के साथ मिलकर भारत में भी कॉमर्शियल वेकल्स का निर्माड किया जा सके और दोस्तों इसके बाद आर्थिक मदद के लिए मद्रास राज्य सरकार ने कुछ लोगों के साथ मिलकर रगुननदन जी की इस कमपनी में पैसा भी इन्वेस्ट किया लेकिन इससे पहले कि अशोक मोटर्स वे लिलैंड मोटर्स कमपनियों की बीच में कोई डील साइन हो पाती दुरभाग्य से सन 1903 में एक एयर क्रेश दुरगटना के चलते रगुननदन जी का देहांत हो गया और उनके देहांत के बाद से कमपन के बाद से राजय सरकार्व शेर होलडर्स के द्वरा इस डील को पूरा किया गया जिसके बाद से शन 1904 में इंगलैंड की लिलैंड मोटर्स भारत की अशोक मोटर्स के साथ जोड गई और इस तरह से कमपनि का नाम अशोक मोटर्स से बदलकर अशोक लीलैंड रग दिया ग कॉमेट 350 ट्रक का निर्माड किया जिसे की मैंगलोर के एक टाइल फैक्टरी को बेचा गया था दोस्तों लिलैंड मोटर के साथ जोडने का कंपनी को यह बहुत बढ़ा फायदा हुआ क्योंकि आधुनिक टेकनॉलजी की मदद से अशोक लिलैंड एक से बढ़कर एक एडवा भारत में लाने वाली कंपनी अशोक लिलैंड ही होती थी यहां तक कि भारत में डबल डेकर बस का कॉंसेप्ट भी अशोक लिलैंड ही लेकर आई थी जिसके चलते सन 1967 में पहली बार भारत की सड़कों पर डबल डेकर बसे दोड़ी थी जबकि उस समय सिर्फ अमेरिका और यूरोप के ही कुछ देशों में इस बस का कॉंसेप्ट आया था। और दोस्तों इसमें भी सबसे अहम चीज यह थी कि अशोक लिलैंड के द्वारा उन बसों का निर्माड स्वधेसी तकनीक से किया गया था। से धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए अशोक लिलैंड ने मजबूत ट्रकोवा बसों जैसे कॉमर्शियल वाहनों के सेग्मेंट में अपनी एक अलग रेपोटेशन बनाना शुरू कर दिया। और इसे के चलते लोगों का इस कंपनी पर भरोसा बढ़ता गया। और दोस्तों आ संस्सथान कर हैरानी होगी कि हमारी सेना के लिए वाहन बनाने वाली सबसे प्रमुक कंपनी भी अशोक लिलैंड़ी है। असल में सन 1970 के दौरां इस कंपनी को सेना के लिए 10,000 हिप्पो ट्रग बनाने का कॉंट्रेक्ट दिया गया था। जिसके चलते अशोक लिलैंड ने भारतिय सेना के लिए ऐसे मजबूत ट्रकों का निर्मार किया जो कि किसी भी परिस्थिती का सामना कर सकते थे। और दोस्तों तब से लेकर आज तक यही कंपनी ही भारतिय सेना के लिए ट्रक बना रही है। और फिर दोस्तों इसी तरह से समय के साथ धीरे धीरे यह कमपनी सफलता की तरफ बढ़ती चली गई सन 1980 में कमपनी ने तमिलनाडु के होसूर शहर में अपना एक नया प्लैंट बनाया जहाँ पर और भी ज़्यादा बड़े और भारी कॉमर्शियल विकल्स का निर्मार चुरू किया गया इस प्लैंट में मुख्यो रूप से मल्टी एक्सल बसे वर ट्रक बनाये गए जो की कमपनी के दूसरे प्रोड़क्ट की तरह ही बेहत सफल रहे और दोस्तों इस तरह से बसों और ट्रकों जैसे भारी कॉमर्शियल विकल्स के निर्मार में सफलता हासिल करने के बाद से थोटे वाहनों का निर्मार भी शुरू कर दिया और दोस्तों इस फिल्ड में भी यह कमपनी इतनी ज़्यादा सफल रही कि आज देश के अंदर अशोक ली लैंड के ही और दोस्तों अशोक ले लेंड फिलहाल दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी बस निर्माता और दस्वी सबसे बड़ी ट्रक निर्माता कमपनी कहलाती है। अब आपके जानकारी के लिए हम बता दें किस समय इस कमपनी की ओनर्शिप भारत के हिंदुजा गुरूप के पास में है जिनोंने साल 2007 में अशोक ली लेंड के मिजोरिटी स्टेक्स खरीद कर इस कमपनी का स्वामित वहां सिल कर लिया था। नहीं बलके पूरी दुनिया की सबसे बड़ी ट्रकव बस निर्माता कमपनी बन जाएगी। बाकि दुस्तों आज की हमारे इस वीडियो में बस इतना ही था। यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा। आपका बहु मुले समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अजय करेंगा बहुत बहुत धन्यवाद। आपका बलाएगी। झाल झाल